नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल हिंदी स्टोरी पर। आज हम एक बेहद दिलचस्प और महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं। वो है चीन की छिपी व्यापारिक रणनीति। चीन, जिसे आज विश्व की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में गिना जाता है, उसकी सफलता का राज आखिर क्या है? कैसे वो दुनिया के हर कोने में अपनी उपस्थिति दर्ज कर रहा है और व्यापारिक दुनिया में अपनी जगह बना रहा है? इस वीडियो में हम जानेंगे चीन की उन रणनीतियों के बारे में जिन्हें वो गुप्त रूप से अपनाता है और कैसे वो अन्य देशों को पीछे छोड़कर आगे बढ़ता है। चीन की छुपी व्यापारिक रणनीति एक ऐसा विषय है जो आज के दौर में बेहद महत्वपूर्ण है। यह विषय उन लोगों के लिए दिलचस्प हो सकता है जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, वैश्विक राजनीति और आर्थिक रणनीतियों में रुचि रखते हैं। हम चीन की छुपी हुई व्यापारिक रणनीतियों को गहराई से समझेंगे और उनके पीछे की सोच को उजागर करेंगे। परिचय। चीन की व्यापारिक रणनीतियां हमेशा से ही जटिल और योजनाबद्ध रही हैं। यह देश न केवल अपनी आर्थिक ताकत को बढ़ा रहा है, बल्कि वह अपनी व्यापारिक रणनीतियों के माध्यम से वैश्विक बाजार पर भी गहरा प्रभाव डाल रहा है। इस स्क्रिप्ट में हम चीन की कुछ महत्वपूर्ण व्यापारिक रणनीतियों पर चर्चा करेंगे और यह समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे यह देश अपने उद्देश्यों को प्राप्त कर रहा है। चीन की वैश्विक व्यापारिक शक्ति। चीन ने पिछले कुछ दशकों में अपनी आर्थिक शक्ति को बढ़ाने के लिए कई महत्वपूर्ण कदम उठाए हैं। 1980 के दशक में आर्थिक सुधारों के बाद चीन ने अपने दरवाजे विदेशी निवेशकों के लिए खोल दिए और सस्ते श्रम का लाभ उठाकर खुद को दुनिया का कारखाना बना लिया। इसका नतीजा यह हुआ कि चीन की अर्थव्यवस्था तेजी से बढ़ी और आज यह दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। एप्पल, नाइकी जैसी बड़ी कंपनियां अपने उत्पाद चीन में ही बनवाती हैं। यह दिखाता है कि चीन की मैन्युफैक्चरिंग पावर कितनी प्रभावी है। Belt and road initiative BRI एक छुपी हुई विस्तारवादी रणनीति। Belt and road initiative BRI चीन की एक महत्वाकांक्षी योजना है जो एशिया, यूरोप और अफ्रीका के 60 से अधिक देशों को जोड़ने का काम करती है। इस परियोजना के तहत चीन विभिन्न देशों में इंफ्रास्ट्रक्चर निर्माण में निवेश करता है, जिससे वह उन देशों के आर्थिक और राजनीतिक मामलों में अपनी पकड़ मजबूत करता है। पाकिस्तान में चीन पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर सीपीईसी के तहत बड़े पैमाने पर निवेश किया गया है, जिससे पाकिस्तान चीन पर आर्थिक रूप से निर्भर हो गया है। Technology और इनोवेशन में चीन का प्रभुत्व। चीन ने Technology और इनोवेशन के क्षेत्र में भी अपनी छाप छोड़ी है। हुवावे, अलीबाबा, टिकटॉक जैसी कंपनियों ने वैश्विक स्तर पर चीन को एक Technology लीडर के रूप में स्थापित किया है। हालांकि इन कंपनियों की सफलता के पीछे चीन की सरकार की मजबूत सहयोग नीति और डेटा नियंत्रण रणनीति है। हुवावे पर अमेरिका ने प्रतिबंध लगाए थे क्योंकि उसे शक था कि हुवावे चीन की सरकार के लिए जासूसी कर सकता है।
सॉफ्ट पावर का इस्तेमाल। चीन ने सॉफ्ट पावर का उपयोग करके भी अपनी स्थिति को मजबूत किया है। कन्फ्यूशियस इंस्टीट्यूट्स और चीनी मीडिया नेटवर्क जैसे उपकरणों का उपयोग करके चीन अपनी सांस्कृतिक और राजनीतिक विचारधाराओं को विश्व भर में फैलाने का काम कर रहा है। कन्फ्यूशियस इंस्टीट्यूट्स के माध्यम से चीन अपनी भाषा और संस्कृति को प्रमोट करता है, लेकिन इसके साथ ही वह अपनी राजनीतिक विचारधारा को भी फैलाने का प्रयास करता है। चीन की कर्ज जाल रणनीति। चीन की कर्ज जाल रणनीति भी बेहद महत्वपूर्ण है। इसके तहत चीन विभिन्न विकासशील देशों को बड़े पैमाने पर कर्ज देता है। जब ये देश कर्ज चुकाने में असमर्थ होते हैं तो चीन उनके संसाधनों और इंफ्रास्ट्रक्चर पर नियंत्रण कर लेता है। श्रीलंका में हम्बनटोटा पोर्ट का मामला इस रणनीति का एक जीवंत उदाहरण है। जब श्रीलंका चीन का कर्ज नहीं चुका पाया तो उसे यह पोर्ट निन्यानवे साल के लिए चीन को किराए पर देना पड़ा। साइबर जासूसी और डेटा नियंत्रण। चीन साइबर जासूसी और डेटा नियंत्रण में भी माहिर है। चीन की कंपनियां और सरकार मिलकर विभिन्न देशों और कंपनियों से महत्वपूर्ण डेटा चुराती हैं। यह डेटा उनके व्यापारिक और रणनीतिक फैसलों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। 2017 में अमेरिका की क्रेडिट रिपोर्टिंग एजेंसी इक्विफैक्स के डेटा को हैक करके 14 करोड़ अमेरिकियों की जानकारी चुरा ली गई और इसके पीछे चीन के हैकरों का हाथ बताया गया था। व्यापारिक नियमों का पालन न करना। चीन अक्सर अंतर्राष्ट्रीय व्यापारिक नियमों का पालन नहीं करता और अपने लाभ के लिए नियमों का उल्लंघन करता है। इससे वैश्विक बाजार में असमानता उत्पन्न होती है और चीन को प्रतिस्पर्धात्मक लाभ मिलता है। चीन पर बार बार यह आरोप लगता रहा है कि वह अपने उत्पादों की कीमतें अन्य देशों की तुलना में कम रखकर डंपिंग करता है, जिससे अन्य देशों की कंपनियों को नुकसान होता है। चीन की आर्थिक जासूसी रणनीति। चीन की आर्थिक जासूसी भी उसकी छुपी हुई व्यापारिक रणनीतियों में से एक है। इसके तहत चीन विभिन्न देशों की तकनीकी और औद्योगिक जानकारियां चुराता है और उनका उपयोग अपनी कंपनियों को बढ़ावा देने में करता है। 2018 में अमेरिकी सरकार ने चीन पर आरोप लगाया कि उसने अमेरिकी कंपनियों के trade secrets चुराए और उन्हें अपने उत्पादों में उपयोग किया। चीन की व्यापारिक रणनीतियां बहुत ही जटिल और सूक्ष्म हैं। वह अपनी ताकत को बढ़ाने और वैश्विक बाजार में अपनी पकड़ मजबूत करने के लिए हर संभव तरीका अपनाता है। चाहे वह कर्ज जाल हो, सॉफ्ट पावर हो या साइबर जासूसी, चीन अपने उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए हर संभव उपाय करता है। इस वीडियो के माध्यम से हमने चीन की व्यापारिक रणनीतियों को समझने की कोशिश की है। इन रणनीतियों का अध्ययन करके हम समझ सकते हैं कि चीन किस प्रकार से वैश्विक स्तर पर अपनी पकड़ मजबूत कर रहा है और भविष्य में वह कौन से कदम उठा सकता है। यह स्क्रिप्ट यूट्यूब वीडियो के लिए तैयार है और इसे प्रस्तुत करते समय उपयुक्त विजुअल्स और आंकड़े भी शामिल करें ताकि दर्शकों को विषय की गहराई से समझ मिल सके। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अगले वीडियो में हम एक और रोचक विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद और अलविदा।